एपिसोड की स्टार्टिंग में हमें दिखाया गया हैंली को जो कि अपने असिस्टेंट्स की मदद करता है और उने पिल्स देता है अब यहाँ पर वो जी उस जी को देखता है जिसका नाम फिलहाल ये शी से डिनोट किया गया है मैं बता दूँ ये ये शी वही पिछले एपिसोड यानि की सीजन वन से बिलॉंग करता है अब हमें दिखाया गया ताइनन को मैं बता दूँ कि ताइनन यहाँ पर उमीद नहीं कर रहा था हैंली से मिलने के लिए यहाँ पर वो कहता है कि तुम्हारी अरतवियत कुछ अच्छी नहीं लग रही है बहले ही तुमने इमिडियेटली स्टेज ओफ इस्टैबलिश्मेंट पाउंडेशन में हो यहाँ पर वो बताता है ताइनन यहाँ पर उसका नाब ताइनन है जहाँ पर हमिलेक सीजन वन में इसे देखा था और ये शी यह फिकाओं वू जी उजी जो कि अब इस तरह से दिखने लगा है और इसके हालत का जिविदार हैनली है ये साही चीजे वो उसे बताता है हैनली कहता है कि आज जो है जो भी हो हम तुमें रोक कर रहेंगे दूसी तरफ हमें दिखाया है कि ये शी को रोकने के लिए उन लोगों ने काफी जादा मातरा में क्रोकोडाइल को भेजा होता है जहाँ पर ये शी fight करने में busy होता है उन क्रोकडाइल से और काफी अची टक कर दे रहा होता है जिससे वो उन्हें हरा सके यहाँ पर हमें Tynan को दिखाया गया है जिसके उपर वो attack करता है निक है हैंली है काफी जादा मजबूत होती है जिस हाँ पर हैंली पकड़ा जाता है और वो उसके उपर attack करता है लेकिन हैंली कैसे भी करके उस attack को dodge कर लेता है अब यहाँ पर यह attack काफी जादा नजदीक से उके निकला था क्योंकि एक तरगा blade भी है तो वो उससे काफी कि नजदीक तरिके से बचा था यहाँ पर हमें हैंली के सीनियर को दिखा आया गया जो कि जूशी से fight कर रहा होता है और उसका हाथ हैंली रेक काट दिया होता है जैसे कि पिछले एपिसोड में भी उसका हाथ काट गया था अब यहाँ पर यह दोनों पस क्या ताकत है बस इस monster की जिसे मैं अभी के अभी मा सकता हूं और यहां पर इन दोनों के बीच में एक जबर्दश fight होना चलो जाती है जहाँ पर दोनों यह एक दूसरे के उपर काफी अच्छे प्रहार करते हैं फाईनली यहां पर हैंली के सिर नियर होते हैं काफी ज़्यादा भारी पड़ रहे होते इस monster फ्यूब पर लेकिन यह monster भी काफी तगड़ा है जो की fight कर रहा होता है घट के सर के साथ यहां पर हैंली के सीनियर कहते हैं कि तुम्हारी एंडीमन बॉज भी बिलकल ही बेस्ट है क क्योंकि ये तुम्हारे प्रोटेक्ट नहीं कर पा रही तुम्हें। दूसी तरफ हमें दिखाया गया है एक ककून को जहां पर उसके सीनियर इस ककून को तोड़ने की कोशिश करते हैं। ताउजन अफ स्वाड की मदद से। ये टेखनीक भी उनके काम नहीं आती। इसके वो सौट एक बाफिर से ट्राइ करते हैं। उसी दोरान एक जूनियर जम्प करता है और यहां पर ये डीमन उसको मार देता है। उसके पेट के अंदर अपना हाग गुसा देता है। जिसकी वज़े से इवल पावर उस पूरे शरीर के अंदर घुस जाती है। अब यहां पर इसे दिखायागा है ऐसा मंकी और यहां पर वो कहता है कि जल से जल इसे बाहर लेका जाओ। यहां पर एक बंदा कहता है कि इसके लिए तुम काफी बड़ी पे करने वाले हो अपनी लाइफ से और काफी दर रोरा होता है। यहां पर वो कहता है कि तुम्हारे दोस्त काफी बड़े ट्रैश हैं जो कि एक अटक को समालने पा रहे हैं। जिसके बाद वो पियर ओफ क्लाउड का इस्तमार करता है हैंली जहां पर एक छोटे छोटे बॉल उसके सामने आके गरते हैं। और एक काफी बड़ा दमाका क्रियेट कर देते हैं जिसकी बज़े से ताइन दूर जाकर गिरता है और कहता है मैं तुम्हें खतम कर दूँगा। यह अगर किसी को याद दी है तो मैं बता दो कि यह बाटल सीजन टू से एपिसोड नूमर वन से लिया गया है जहां पर वो एक तांत्रिक को मारते हुए इस बाटल को चुराता है या फिकरेट प्रेजर है इसके लिए यहां पर वो कहता है कि मैं तुम्हें इसके लिए बाहर आने के बाद भी वो कुछ भी नहीं बिगाड़ पा रहता है लिए उनका जहां पर वो कहता है कि यह गोल्डन लाइट टेक्निक है और इसमें मैं तुम्हें हरा दूंगा अब यहां पर वो काफी जादा मात्रा में तालिसमान का यूज करता है और वो बंदा या फिक मात्रा में एक लाइटनिंग गिराता है यह फिक हो एक स्वाट टाइब की चीज होती है यह लाइटनिंग इतनी खतरनाक होती है कि उसके ब्लेड भी उसे रोक नहीं पाते लेकिन वो फिर भी अपने आपको प्रोटेक्ट करता है इस पर वो कहता है अब यह साई चीजे मु होन निकालता है और यह फिनिक्स होता है और इतना खतरनाक पावर है जिसे एक कोई भी बड़ा से बड़ा मॉन्स्टर मारा जा सकता है अभी तक के इस पूरे स्टोरी में हैंली को ही सबसे जाधा तकत्वर दिखाया गया है लेकिन यह बंदा उससे भी जाधा तकत्वर है दूसरी तरफ हैनली के एक और सीनियर जो कि जोशिय से फाइट कर रहा होते हैं और यहाँ पर वो उससे फाइट करने के दौरान कहते हैं कि तुम अब मरने के लिए रेडी हो जाओ जिस पर वो बड़ा सा मॉंस्टर या फिकर जोशिन उनके उपर अटैक करता है। यहाँ पर मैं बता दूँ कि इसकी ट्रिक यह थी कि वो उससे एक अपने जाल में फसाएगा या फिकर इन्विजिबल थ्रड में जिससे वो फस सके और उससे के उपर काफी बड़ा या फिक कहूं जाइंट स्वाड का यूज़ करेगा लेकि उसकी पहले ही वो ब्लेड से उन डिर्कली कॉंट्रेक्ट ना कराया जातों फाइनली वो उस मॉंस्टर को मार देते हैं अब यहाँ पर उसके पूरे चेस्ट पे वो गुज़ा होता है इसलिए वो कहता है कि इसके लिए तुम काफी बड़ी चीज़े पे करने वाले हो इसलिए अब तुम मरने के लिए मल्टिपल भाले का यूज़ करता है जहाँ पर वो से रोकने के लिए अपनी स्वार्ड का इस्तेमाल करता है जुशिन या फिकवो मॉंस्टर जिसके बाद भी वो स्वार्ड उसको कुछ भी नहीं रोक पाती है और वो भाले पूरे शेवी में उसके घुज जाते हैं लेकि जूस्टिंग को भी दिखाया है जिसके उपर काफिस दा मतर में क्रोकोडाल होते हैं तो हैं लिए क्रोकोडाल को भी वापस बुला लेता है क्योंकि इसके सीजिनियर ने कहा था कि हम इस चेकनिक का यूज़ करने वारा हूं इसके साही चीज़े वापस ले लो यहाँ पर कहते हैं कि फेनिक्स टेकनिक का आप यूज़ कर सकते हैं हम लोग क्योंकि यह अब रेडि हो चुका है अब यह फीनिक्स के काफी जादा स्टॉंग है और इतनी जादा स्टॉंग है कि वह इस शेल को भी तोड़ सकती है जिसके अंदर वो डीमन प्रॉंस्फोर्म मिशन को क यहां पर सभी लोग वापस ले लेते हैं अपने अपने वैपन्स को और इजोशन भी देखकर काफ़र शौक में होता है क्योंकि इविल डेविल जो होते हैं उनके सामने यह फीनिक्स चेक्निक बहुत जारी पावरफुल होती है जहां पर वो इस मॉंस्टर को टच करने से ही साथ ही साथ यह फीनिक्स ने उसे टच किया था और वह पूरी तरसे करने से गुड़ जाता है अब यहां पर करी रहा होता है उसी दोरान वह फीनिक्स भी इसे टच करती है इसके बाद वह उसे शेल के अंदर भी खतम करती है इस चीजह को देखते हुए बहुता है पाफी लोग खुश होते हैं कि उनका एक साथी तो मरा लेकिन इस चीज़ को देखते हुए उन्होंने पूरे मॉंस्टर को खतम कर दिया है और उनका राजा को भी बचा लिया है इस चीज़ में हैनली सिफ इतना ही कहता है यह है एक रियल ट्रजर जिसे वह हमिश्य से चाहेगा यह टेक्निक उसके पास भी हो गाइस आज के लिए पस इतना ही अगर आपको मेरे एक्स्पेशन अच्छी लगी हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और बैला क झाल क्योव थैंक यू